नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो MotorBerg और आज इस वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हूँ मारुति ब्रेजा और मारुति Grand vitara के बारे में। अब ये जो दोनों ही कार है ना, वो बिल्कुल ही अलग अलग सेगमेंट में बिलोंग करती है, लेकिन फिर भी सिमिलर प्राइसिंग होने की वजह से लोगों को ना बहुत ज़्यादा डाउट रहता है कि यार इनमें से हम लोग कौन सी खरीदें। तो देखो, ब्रेजा की जो प्राइस है ना, वो शुरू होती है 10.2 लाख से लेकर 14 लाख रुपीज एक शोरूम, और आपकी जो ग्रैंड विटारा है ना, उसकी प्राइस शुरू होती है 10.45 लाख से शुरू होकर 19.65 लाख एक शोरूम। तो देखो, यहाँ पर प्राइसिंग में डेफिनेटली डिफरेंस है, लेकिन फिर भी मान लो कि अगर आपका बजट ना 13-14 लाख के हिसाब से है या फिर 12 लाख के हिसाब से भी अगर आपका बजट है ना, तो आपके मन में डाउट रहेगा कि यार हम ब्रेजा का हायर वेरिएंट खरीदे या फिर ग्रैंड विटारा का हम लोग लोअर वेरिएंट खरीदे, बिकॉज दोनों ही कार ना प्रैक्टिकलिटी के हिसाब से, लुक्स के हिसाब से यार बहुत ही ज़्यादा सही आपको देखने को मिलते हैं। तो इसलिए मैं क्या करने वाला हूँ कि इस वीडियो में ना पूरा डिटेल में इन दोनों ही कारों को कंपेयर करूंगा और इनमें से आपको कौन सी लेनी चाहिए, आपके लिए कौन सी ज़्यादा परफेक्ट चॉइस रहेगी, इसके बारे में मैं आपको पूरा बताऊंगा इसी वीडियो के अंदर। वीडियो को जरूर से पूरा देखना। तो देखो, सबसे पहले ना मैं यहाँ पर डायमेंशंस के बारे में बात करना चाहूँगा। तो दोनों ही गाड़ियों के जो डायमेंशंस है ना, वो मैं स्क्रीन पर फ्लैश कर रहा हूँ, तो उसको देखकर आप आइडिया लगा सकते हो। तो सबसे पहले लेंथ एंड विड्थ के हिसाब से ग्रैंड विटारा के अंदर ना थोड़ी ज़्यादा मिलती है कंपेयर टू दी ब्रेजा। तो ग्रैंड विटारा के अंदर जो लेंथ है ना, वो ऑलमोस्ट 4 मीटर से ज़्यादा है और विड्थ भी यार ब्रेजा से ज़्यादा मिलती है। तो ओवरऑल स्पेस आपको ज़्यादा मिलेगा। लेग रूम एंड नी रूम के हिसाब से आपको ग्रैंड विटारा काफ़ी पसंद आएगी। साथ में इस गाड़ी के अंदर ना 5 लोग आराम से कंफर्टेबल होकर बैठ सकते हैं। और एक और स्पेशल चीज़ है कि आपको ग्रैंड विटारा के पीछे की सीट में ना 3 हेडरेस्ट मिलते हैं, यानी कि जो सेंटर पैसेंजर है ना उसको भी काफ़ी सही कंफर्ट मिलेगा। वही ब्रेजा के अंदर सेंटर हेडरेस्ट आपको नहीं मिलता, तो ये एक मिसिंग चीज़ मुझे लगी। लेकिन दोस्तों हाइट के हिसाब से अगर आपको एक सही गाड़ी चाहिए तो ब्रेजा यार बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। ब्रेजा की ना ओवरऑल हाइट ज़्यादा है, जिसकी वजह से अगर आपकी हाइट 6 फीट से ज़्यादा है ना, तो ब्रेजा आपको काफ़ी कंफर्टेबल फील होगी। पर्सनली जब मैं गाड़ी को देख रहा था तो मुझे ना ग्रैंड विटारा का जो हेडरूम है ना, वो काइंड ऑफ डिसअपॉइंटिंग लगा। मेरी जो हाइट है ना वो अराउंड 6.1 6.2 के आसपास है, तो थोड़ा हेडरूम उसमें ज़्यादा होना चाहिए था। लेकिन ब्रेजा के अंदर ना मुझे ऐसी कोई भी दिक्कत नहीं हुई। तो ये था दोनों के डायमेंशंस के रिगार्डिंग। अभी चलिए बात कर लेते हैं कंफर्ट के बारे में। तो कंफर्ट वाइज यार कौन सी गाड़ी आपको ज़्यादा पसंद आने वाली है? तो सामने की सीट के हिसाब से दोनों ही बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है, नो डाउट। दोनों में आपको कोई भी कमी देखने को नहीं मिलेगी। सीट की कुशनिंग, अंडर थाई सपोर्ट और बैक सपोर्ट दोनों के अंदर बहुत ही सही लगा। लेकिन पीछे की सीटों के हिसाब से ग्रैंड विटारा मुझे थोड़ी ज़्यादा सही लगी है, बिकॉज यार सबसे पहले थाई सपोर्ट जो है वो आपको ग्रैंड विटारा के अंदर थोड़ा सही मिलता है। सेकेंडली सेंटर पैसेंजर के लिए एक एक्स्ट्रा हेडरेस्ट भी मिलता है, जिसकी वजह से कंफर्ट थोड़ा ज़्यादा बढ़ जाता है पैसेंजर्स के लिए। तो अगर आपको कंफर्ट काफ़ी ज़्यादा सही चाहिए तो ग्रैंड विटारा यार आपको थोड़ी बहुत पसंद आने वाली है।
इसके बाद दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर के बारे में। तो लुक वाइज अगर मैं बात करूँ तो लुक्स या सब्जेक्टिव होते हैं। हो सकता है किसी को grand vitara के लुक्स ज़्यादा पसंद आए, हो सकता है किसी को ब्रेजा के लुक्स ज़्यादा पसंद आए। तो देखो मुझे दोनों के लुक्स बहुत ज़्यादा पसंद है, दोनों ही देखने के हिसाब से यार बहुत ही आकर्षक लगते हैं। रोड प्रेजेंस में भी यार कोई कमी नहीं है, लेकिन किसी एक को पिक करना हो तो मैं डेफिनेटली grand vitara की तरफ जाना चाहूँगा, बिकॉज इस गाड़ी की जो लुक्स है ना वो बिल्कुल ही अलग लेवल लगती है, स्पेशली इस सिल्वर कलर के अंदर। सामने से जस्ट आप डिज़ाइन देखो यार, जो ग्रिल का डिज़ाइन है, जो हेडलाइट का डिज़ाइन है ना, वो काफ़ी ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक लगता है। लेकिन इससे भी ज़्यादा मुझे बढ़िया इसका रे डिज़ाइन लगा। पीछे जो डिज़ाइन आपको मिलती है ना वो बिल्कुल ही अलग लेवल वाली है, स्पेशली सिल्वर कलर के अंदर इसका रेयर मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। कंप्लीट ब्लैक्ड आउट आपको टेल लैम्प्स देखने को मिल जाते हैं। जो सुजुकी की बैजिंग है वो भी यार बहुत ज़्यादा आकर्षक लगती है। साइड डिज़ाइन में अगर आप ओवरऑल देखेंगे तो काफ़ी प्रोपोर्शनल सी आपको एक डिज़ाइन मिलती है। S U V and crossover का काइंड ऑफ एक मिक्सचर है। तो ओवरऑल डिज़ाइन वाइज मुझे यार grand vitara बहुत ज़्यादा सही लगी है। ब्रेजा में ना आपको थोड़ी बॉक्सी सी डिज़ाइन मिलती है, क्लासी आपको बहुत ज़्यादा फील होगी। पीछे का डिज़ाइन यार इसका मुझे काफ़ी सही लगा, लेकिन सामने का जो ग्रिल है ना वो थोड़ा सा इंप्रूव हो सकता था मेरे हिसाब से। लेकिन यार इसका भी डिज़ाइन जो है वो देखने में बहुत ज़्यादा मॉडर्न लुकिंग है और एक रगेड जो फील है ना इसके अंदर आपको मिल जाता है। बाकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करूँ तो क्वालिटी लेवल्स मुझे दोनों के सेम लगे, काइंड ऑफ एक्सटीरियर जो बिल्ड क्वालिटी है उसमें कोई डिफरेंस नहीं है। दोनों ही कारों को सेम प्लेटफॉर्म पर बनाया गया है, यानी कि ग्लोबल सी प्लेटफॉर्म। सेफ्टी भी यार इसके अंदर काफ़ी सही मिलती है। वैसे सेफ्टी के बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा इसी वीडियो के अंदर, लेकिन overall build quality wise honestly मुझे दोनों के अंदर कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिला। दोनों यार सेगमेंट के हिसाब से वन ऑफ द बेस्ट है क्वालिटी वाइज। इंटीरियर के बारे में भी बात कर लेते हैं। इंटीरियर डिज़ाइन के हिसाब से यार ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों में आपको सेम कैरेक्टर मिलता है डिज़ाइन का। आ, लेकिन जो क्वालिटी लेवल्स है ना वो grand vitara के यार मुझे बहुत ज़्यादा सही लगे। grand vitara के अंदर आपको हार्ड प्लास्टिक के साथ सॉफ्ट एज मटेरियल भी बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाता है। जो ओवरऑल फिट फिनिश है वो भी बहुत ज़्यादा सही है। तो मॉडर्न लुकिंग इंटीरियर के साथ एक प्रीमियम जो फील है ना वो आपको पूरा मिलेगा grand vitara के अंदर। ब्रेजा का ना इंटीरियर देखने में बहुत ज़्यादा मॉडर्न है, लेकिन आपको पूरे गाड़ी में हार्ड प्लास्टिक्स काफ़ी सारे देखने को मिल जाते हैं एंड फिट फिनिश के हिसाब से सही है, लेकिन फिर भी प्रीमियम फील अगर आपको चाहिए तो grand vitara यार ज़्यादा पसंद आएगा आप। इसके बाद दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं फीचर्स के बारे में। तो आजकल आपको पता होगा कि मारुति की सभी गाड़ियों के अंदर आपको फीचर्स बहुत सारे देखने को मिल जाते हैं। तो इन दोनों कारों के अंदर यार फीचर्स भर भर कर दिए गए हैं, जैसे कि आपको दोनों ही कारों के अंदर हेडसअप डिस्प्ले, 360 डिग्री वाला पार्किंग कैमरा, नया आपको स्मार्ट प्ले प्रो प्लस वाला इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है, जिसके अंदर आपको वॉइस कमांड और ऐसे ही बहुत सारे फीचर्स देखने को मिलेंगे। साथ में आपको auto dimming I R V M, climate control A Cs, electronically adjustable and foldable O R V Ms, दोनों के अंदर आपको सनरूफ भी मिलेगा और ऐसे ही बहुत सारे जो फीचर्स है ना उसको इंक्लूड किया गया है दोनों ही कारों में। लेकिन दोस्तों अगर आप grand vitara का हायर वेरिएंट लेते हो तो उसके अंदर ना आपको दो स्पेशल चीज़ें देखने को मिल जाती है। सबसे पहले आपको स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वाली टेक्नोलॉजी मिलेगी, जो कि यार होंडा एंड टोयोटा को छोड़कर कोई भी प्रोवाइड नहीं कर रहा है इस बजट के हिसाब से। तो स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड में बेसिकली क्या होता है कि आपको सेपरेट एक एक्स्ट्रा मोटर एंड बैटरी मिलती है, जिसकी वजह से परफॉर्मेंस में भी यार थोड़ा सा बदलाव आता है एंड साथ में जो एवरेज है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है।
इतनी बड़ी गाड़ी होने के बावजूद भी grand vitara के अंदर ना आपको लगभग 28 के तक एवरेज देखने को मिल जाती है, जो कि यार बहुत ही बड़ी बात है। तो इसको लेकर यार मैं बहुत ज़्यादा इंप्रेस्ड हूँ। साथ में यार ऑल व्हील ड्राइव का जो ऑप्शन है वो भी आपको इसके हायर वेरिएंट में देखने को मिलेगा। तो अगर आपको थोड़ी बहुत ऑफ रोडिंग करनी है तो ये गाड़ी ना आपके लिए बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल साबित होगी। तो फीचर वाइज यार दोनों में कोई कमी नहीं है। प्राइस के हिसाब से यार दोनों के अंदर आपको डिफरेंट डिफरेंट फीचर्स मिल जाते हैं। इसके बाद दोस्तों चलिए यहाँ पर जान लेते हैं दोनों ही गाड़ियों के परफॉर्मेंस के रिगार्डिंग। तो देखो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ इंजन की, तो दोनों ही ब्रेजा एंड grand vitara के अंदर ना आपको के फिफ्टीन सी वाला पेट्रोल इंजन मिलता है, जिसके अंदर आपको अराउंड 103 bhp की पावर और 136 Nm का टॉर्क मिलेगा और एवरेज भी यार अराउंड आपको 21 kmpl के आसपास देखने को मिल जाती है। और इसके साथ ना आपको माइल्ड हाइब्रिड वाली टेक्नोलॉजी भी मिलेगी, जो कि यार एक्चुअल में काफ़ी गिमिकी है, जो कि रियल लाइफ में बिल्कुल ही काम नहीं करती। तो ये जो इंजन है वो दोनों ही आपको ब्रेजा एंड grand vitara के अंदर देखने को मिलेगा एंड काफ़ी डिसेंट इंजन है, बहुत सालों से चला आ रहा है और इसके अंदर ना आपका एवरेज भी अराउंड 20 के एम के आसपास देखने को मिल जाती है एंड पावर एंड परफॉर्मेंस भी यार इसमें बहुत ज़्यादा डिसेंट है। लेकिन grand vitara के अंदर आपको सेकंड इंजन मिलता है जो कि है टोयोटा की तरफ से। तो इस इंजन का नाम है 1.5 लीटर का एम फिफ्टीन डी इंजन, जो कि प्रोड्यूस करता है अराउंड 91 bhp की पावर और 122 Nm का टॉर्क। और साथ में दोस्तों इसके अंदर आपको स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वाली टेक्नोलॉजी मिलेगी, जिसमें आपको सेपरेट एक मोटर मिलेगा जो कि प्रोड्यूस करता है अराउंड 79 bhp की पावर और 141 Nm का टॉर्क। और इसके अंदर ना सेपरेट आपको बैटरी मिलती है। तो इसकी वजह से क्या होता है कि ओवरऑल जो एवरेज है ना वो आपको अराउंड 28 के एम के आसपास मिलेगी और जो ड्राइविंग रेंज है ना फुल टैंक में वो पहुंच जाती है अराउंड 1260 किलोमीटर्स। मतलब एक बार अगर आप फुल टैंक करेंगे ना तो लगभग 1200 किलोमीटर के आसपास आप इस गाड़ी को बहुत ही आराम से चला सकते हो। तो ओवरऑल यहाँ पर टेक्नोलॉजी के हिसाब से डेफिनेटली आपको grand vitara का जो स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वाला वेरिएंट है वो बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। लेकिन यार उसकी प्राइस ना बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव है, ऑन रोड लगभग 18-19 लाख के आसपास वो पहुंच जाती है। तो आपके बजट पर ना पूरे डिपेंड करता है। बाकी दोस्तों यहाँ पर गियर बॉक्स में कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों के अंदर आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और 6 स्पीड का आपको टॉर्क कन्वर्टर देखने को मिलेगा। गियर बॉक्स यार दोनों ऑटोमेटिक एंड मैनुअल के अंदर काफी ज्यादा स्मूथ है और गियर शिफ्टिंग के समय पर ना आपको दोनों के अंदर कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। तो ये था दोनों के परफॉर्मेंस एंड गियर बॉक्स के रिगार्डिंग। अभी चलिए बात कर लेते हैं ड्राइविंग डायनामिक्स के बारे में। तो देखो ब्रेजा के अंदर ना आपको ज्यादातर ऐसी बॉक्सी सी डिजाइन मिलती है, हाइट भी यार उसकी ज्यादा है। और वही अगर मैं बात करूँ grand vitara की तो उसके अंदर ना आपको काफ़ी प्रोपोर्शनल से डिज़ाइन मिलती है और उसकी जो हाइट है ना वो भी ज़्यादा नहीं है, वो भी ब्रेजा से आपको थोड़ी कम देखने को मिल जाती है। तो अगर आप हाई स्पीड में लगभग 100 किलोमीटर के आसपास हाईवेज में चलाएंगे तो स्टेबिलिटी वाइज आपको grand vitara जो है अपने कम हाइट की वजह से थोड़ी सी ना आपको ज़्यादा स्टेबल फील होगी। हालांकि ब्रेजा भी काफ़ी स्टेबल फील होती है, लेकिन फिर भी ओवरऑल कंट्रोल के हिसाब से, ओवरऑल हैंडलिंग के हिसाब से आपको grand vitara थोड़ी सी ज़्यादा पसंद आने वाली है। बाकी स्टीयरिंग का फीडबैक दोनों का मुझे काइंड ऑफ सेम लगा। और बॉडी रोल के बारे में बात करूँ तो कॉर्नरिंग करते समय ना थोड़ा सा बॉडी रोल आपको दोनों के अंदर फील होगा, लेकिन ओवरऑल ना grand vitara कॉर्नर्स में ज़्यादा अच्छी परफॉर्म करती है उसकी कम हाइट की वजह से। बाकी दोस्तों अगर मैं बात करूँ राइड क्वालिटी के बारे में तो, तो दोनों के अंदर आपको काफ़ी कंफर्टेबल सस्पेंशन मिलते हैं। तो अगर आप खराब रस्तों में या फिर स्पीड ब्रेकर्स के ऊपर दोनों ही गाड़ियों को चलाएंगे ना तो पैसेंजर्स को जो ओवरऑल राइड क्वालिटी है ना वो काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। तो कोई भी ज़्यादा आपको जर्कीनेस वगैरह फील नहीं होता है खराब रस्तों के अंदर। और अंत में दोस्तों अगर मैं बात करूँ सेफ्टी के बारे में तो सेफ्टी वाइज ना यहाँ पर दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। दोनों के अंदर ना आपको सारे सेफ्टी फीचर्स मिल जाते हैं, including six airbags, A B S, E B D, seat belt with pre tensioner and load limiter, three sixty degree वाला camera, reverse parking sensors, traction control, E S P, brake assist, hill hold assist, ऐसे बहुत सारे जो फीचर्स है ना वो आपको सेफ्टी के अंदर मिल जाते हैं। अभी दोनों ही गाड़ियां ना ग्लोबल सी प्लेटफॉर्म के अंदर बनाई गई है, जिसकी वजह से क्रैश टेस्ट भी यार इन दोनों ही कारों के आप काफी अच्छे एक्सपेक्ट कर सकते हो। अभी इन दोनों ही गाड़ियों को क्रैश टेस्ट नहीं किया गया है, लेकिन फिर भी मुझे यकीन है कि आराम से जो दोनों ही कार है ना वो फोर स्टार की जो रेटिंग है वो आराम से अचीव कर सकती है। तो ये था सब कुछ जो कि मैं आपको बताना चाहता था इन दोनों ही कारों के रिगार्डिंग। अभी चलिए बात कर लेते हैं कंक्लूजन के बारे में। तो देखो यहाँ पर दोनों ही कारों के अंदर ना कोई डिफरेंस नहीं है ऑनेस्टली, दोनों ही कार सेम है, प्राइसिंग का यहाँ पर थोड़ा सा अंतर है। तो देखो अगर आपको कम पैसों में ज़्यादा एक प्रीमियम फील चाहिए, कंफर्ट अगर आपको बहुत ही ज़्यादा सही चाहिए, फैमिली पर्पस के लिए प्योरली अगर आप गाड़ी ले रहे हो, तो मैं तो कहूँगा कि आप grand vitara ले लो। देखने के हिसाब से भी यार काफ़ी आकर्षक गाड़ी है और साथ में ना कंफर्ट वगैरह आपको ओवरऑल काफ़ी सही उसके अंदर देखने को मिल जाता है। बाकी दोस्तों अगर आपको कम कीमत में ज़्यादा फीचर्स चाहिए, मतलब अगर आपका बजट फोर्टीन लैक्स के हिसाब से है, सारे फीचर्स अगर आपको उसी बजट में चाहिए तो डेफिनेटली आप ब्रेजा ले सकते हो। ओवरऑल मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि grand vitara Brezza से ज़्यादा बढ़िया है, लेकिन फिर भी बजट के हिसाब से ब्रेजा अपने सेगमेंट में one of the perfect choice है और grand vitara अपने सेगमेंट में one of the perfect choice है। तो ये था दोस्तों जो कि मैं आपको बताना चाहता था इन दोनों ही कारों के रिगार्डिंग। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और इसी के साथ अगर आपको ऐसी वीडियोस और भी देखनी है तो जरूर से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना एंड बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो इसी के साथ चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए good bye and take care.